वेरी गुड मॉनिंग आविवन वालकम टो आंगाइनी स्टुदी आपको समर असाइमेंट स्टार्ट कर दिना है तो आज हम उसके बारे में डिसकस करेंगे मैं आपको एक्स्पेन करूंगी दन आपने बिल्कुल सेम ऐसे ही वर्क करके कम्प्लीट करना है एक बारे में हमारा तर्ण कोरन से होता है हिंडी आज तो समर असाइमेंट जो करेंगे आज हम तुम्हें आपको एक्स्पेन करूंगी हिंदी आद्डुएंट ठीक है assignment के लिए आपने क्या range करना है एक 4 in 1 register ठीक है अगर आपके पास है तो आप SMM work करिएगा otherwise you have to purchase 4 in 1 register ओके तो आपको एक 4 in 1 register में यह work करना है हमारा assignment हिंदी ओके हमारा हिंदी का है रिटिन हिंदी में जो आप रिटिन वर्क करेंगे वो करेंगे रिट्रेस्ट लेटर्स फ्रॉम और टू री ठीक है यह आपको सब्सक्राइब और टू री ठीक है और से आपके पेरेंट्स या आपकी टीचर जो भी पढ़ाते हैं वह बाले डॉट डॉट करके और से रीजी तक एक पीच पर लिख देंगे ठीक है री तक फिर आपको बिख ना करके फोर टाइम्स कर लिए टीगा ओके फोर टाइम्स आपको और टू री करना है देन ऑर ल एंगर ने अर तो अहां और से अहां तक आपको पीच नम्मर वन टू ठीण learn करना है उसकी पहचान करनी है यह आपका हिंदी का समर असाइमेंट है आप फोर in one register में सबसे पहरे आपका हिंदी ही आता है तो आप महाँ पर अपने असाइमेंट ही कम्प्रीट करेंगी वन पीज पे और टू रिट्रास करना है फोर पीज आपको ही कम्प्रीट करना है और और अरल ने कंगिशन में आपको बता चुकी हूँ और तो आहां तक करना है देन इस और ट्राइंग समल साइमेंट आपको ड्राइंग बुक ओपन करने है पेज नमबर एट प्लम्स प्लम्स बने हुए है बेर आपने इसे कम्प्लीट करना है कलर करके देन पेज नमबर नाइन इस आपल देन पेज नमबर टैन मैंगो पेज नमबर एलेवन एंड पेज नमबर ट्वेल आपको यह ड्राइंग आपको यह ड्राइंग असेमेंट है आपने इसे कंप्लीट करना है पेज नंबर 8 9 10 11 12 ओके आप सभी को समझ में आगया होगा अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप मिंसे कंफर्म कर सकते हैं ओके ठैंक यू